भारत आश्टे लिए दूसरा टीटाउंटी मैच आश्टे लेकी खिलाब 13 प्रो में खेला जाएगा दूसरा टीटाउंटी जाने भारत का कैसा राया यहाँ पर रिकोर्ड कब खेला जाएगा मकावला कितने बज़े शुरो का मैच तो क्या पर रिकावर दोस्तों जानने के लिए बने रे वडियों मंत तक और चैनल को भी तक अपने सब्सक्राइब ने क्या है तो प्ली सब्सक्राइब जरू कर ले भारत रो आशले लेकि भी इस टीटाउंटी सिरीज का दूसरा मैच त्रिवंत पुरा में खिला जाएगा टीम इडिया ने पहले मैच में जीत दर्श करके सिरीज एक जिरो से बड़त आशली कर ली है भारत का त्रिवंत पुराम के ग्रेंफिल इस्टेडिय मैच रिकोड रहा है टीम इडिया ने अभी तक यहां कुल तीन टीटाउंटी मैच खेले हैं और अब चोथे मुकाबले के लिए रववार को मैदान पूतरेगी भारत ने तिरुवंत पुराम अभी तक कुल तीन मैच खेले हैं इस दुरान दो मुकाबले में जीत दर्च की है और एक मैच मार का साबना किया है भारत ने इस मैदान पर पहला टीटाउंटी मैच नॉमबर 2017 में नुजलेंट के खेलाब खेला था इसे 16-0 से जीता था वह दूसरे मुकाबले में 8 विकर्ट से आरका साबना करना पड़ा था ये मैच वेस्टरंड जी के खेलाब था टीम डैनिया आखरी टीटाउंटी मैच साउथ अपर के खेलाब खेला था वो राट विकर्ट से जीत असल की थी एहम बात यह है कि इस मैदान पर शिवम दोबे भारत के लिए अर्शतक लगा चुके हैं सुरुक मर्यादाओं ने भी आप सेंचुरी लगाई है सुर्या ने 33 बोल पर परपचास रन बनाय थी सुर्य एक बात फिर से टीम इंडिया के लिए इसी मैदान पर दम दिखाते नजर आएंगी गोर्त लबै की वर्टकप 2023 के फाइनल के बाद दोनों टीम में पहली बार एक दूसरे के सामने टीटाउटी स्रीज खेल रही है बार्त ने इस स्रीज में पहले मैच में दो विक्रिट से जीत अजिल की है इस मकाबले में सुरुकमार यादाउन असी रनों के आतीशी पारी खेली थी वह इसान किस्ताने भी अठाव रन बनाय थी अब इन दोनों टीमों के बीच दी स्रीज का दूसरा मकाबला 26 नॉमबर को खेला जाएगा जो किसाम 7 वजे सुषर हो जाएगा और इस मैच की छड़ीवड़ खबरा राइलाइट्स के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राब जरूप कर ले धन्यवाद